हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, आज मैं आपको Non verbal Reasoning में खाली स्थान भरना, स्पेस Visualization, ठीक है, का चैप्टर मैं आज शुरू करने जा रहा हूं। और इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, दस पंद्रह क्वेश्चन हैं, लगभग दस क्वेश्चन होंगे, दस बारह क्वेश्चन, उसको मैं आज सॉल्व करा दूंगा। और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा Telegram chanal ज्वाइन कर लीजिए और उसमें कोई भी समस्या है, क्वेरी है तो आप वहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है, वहाँ आप पूछ सकते हैं। तो स्पेस Visualization होता क्या है बताइए। तो इसमें क्या होता है, इसमें चार प्रकार की आकृति दी गई रहती है, ठीक है, कुछ इस प्रकार की आकृति दी गई रहती है, ठीक है। जैसे इसमें ये डंडा दिया गया है, इसमें दो डंडा दिया है, इसमें क्वेश्चन मार्क दिया गया है, इस, ठीक है, इसमें खाली स्थान है, इसको भरना है हमें कि इस जगह पे कौन सी आकृति आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन बना देते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन देख के आपको उत्तर बताना है कि ये जो खाली स्थान दिया गया है क्वेश्चन मार्क, तो उसके जगह पे कौन सी आकृति आएगी, ठीक है। चार ऑप्शन हमारे पास है, ए है, बी है, सी है, डी है, तो इसमें से कौन सी होगी। यही होता है खाली स्थान भरना, स्पेस Visualization, ठीक है। तो इसमें आप देखते हैं कि इसमें क्या है, फर्स्ट है, इसमें देखिए दो डंडे हैं, ठीक है। इसमें देखिए क्या होगा, तीन हो गए, क्योंकि अगले में क्या है, एक दो तीन चार है, तो हमारा तीन वाला जिसमें है, इसमें देखिए एक दो तीन चार है, ये होगा नहीं। इसमें देखिए एक दो है, इसमें होगा नहीं, एक दो तीन है, यही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर जो होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन हम खाली स्थान भरने में करेंगे, ठीक है। और ये आपके UP SI EXAM के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। तो आइए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं।
तो इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। चार प्रकार की आक-, तीन आकृति आपको दिख रही है और एक क्वेश्चन मार्क खाली स्थान है। यहाँ पे कौन सी आकृति आएगी, चार ऑप्शन हमारे पास दिए गए हैं, तो इसमें से आपको देख के आपको उत्तर बताना है कि क्या होगा, बताइए। तो यहाँ पे देखने से आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या होगा। यहाँ पे देखिए अंदर पहले एक प्लस है, फिर यहाँ पे देखिए दो प्लस है, फिर यहाँ पे देखिए तीन प्लस है, तो अगले में क्या होगा, अंदर में चार प्लस हो जाएगा। तो चार प्लस देखिए किसमें है, चार प्लस इसमें है, इसमें तीन है, तो ये होगा नहीं, इसको हम तुरंत काट दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए चार प्लस है, ये हो सकता है, ये इसमें चार प्लस है तो ये हो सकता है, ठीक है। अब उसमें क्या देखेंगे, इसमें देखेंगे नीचे तो सब में इसमें गोला है, इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये है देखिए यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे, तो इसी कोने पे होगा। तो इस कोने पे किसमें किसमें है, इसमें है, इसमें है, इसमें तो ठीक है, इसमें है नहीं, तो ये भी कट जाएगा हमारा। मतलब हमारा जो आंसर निकलेगा वो सी और डी में से कोई एक होगा। अब हम ऊपर जो बिंदु है उसको देखेंगे, यहाँ पे है पहले बिंदु, फिर दूसरी आकृति में यहाँ पे आ गया, यहाँ देखिए, फिर अगली आकृति में फिर यहीं पहुँच गया, तो फिर अगली आकृति में यहाँ आएगा, तो यहाँ पे किसमें है, डी में है। यहाँ पे देखिए सी में है, सी में सेम है, इसलिए डी वाला जो होगा हमारा सही उत्तर हमारा कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो होगा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको, नहीं समझ में आता है तो वीडियो को आप फिर से रिपीट कर लीजिएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अब इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर दीजिए, क्वेश्चन मार्क के जगह पे कौन सा उत्तर आकृति होगी। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में आपको देखने से क्या समझ में आ रहा है, इसका कमेंट बॉक्स में आप उत्तर दीजिए, ठीक है। वीडियो को पॉज कर लीजिए फिर उत्तर दीजिए। अब यहाँ पे आपको देखना क्या है, देखिए पहले में और दूसरे में क्या अंतर है। पहले दूसरे से निकालेंगे तो देखिए यहाँ पे एक खाना छोड़ के यहाँ पे आ जा रहा है काला बिंदु, ठीक है। फिर क्या है, अगले में यहाँ से यहाँ पहुँच, यहाँ पहुँच रहा है, मतलब एक दो खाना छोड़ के, ठीक है, यहाँ पहुँच रहा है। मतलब पहले में क्या है, एक खाना छोड़ के आ रहा है, देखिए यहाँ पे था तो यहाँ से एक खाना छोड़ के आ गया, फिर यहाँ पे था तो यहाँ से देखो एक दो, दो खाना छोड़ के आ गया। इसका मतलब अगले में तीन खाना छोड़ के आना चाहिए, तो एक दो तीन खाना छोड़ के यहाँ पे आना चाहिए, तो देखिए यहाँ आ गया। इसका मतलब अगले में क्या होगा, चार खाना छोड़ के, तो एक दो तीन चार छोड़ के यहाँ आना चाहिए। तो इस वाले में कौन सा है, यहाँ पे देखिए डी में है केवल, यहाँ पे, बाकी सब में नहीं है। तो यहाँ पे उत्तर जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो होगा वो हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन को आप देखिए और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए और वीडियो को पॉज करके आराम से दीजिए उत्तर, ठीक है। फिर यहाँ पे आप देखिए क्या होता है, इस आकृति में पहले और दूसरे में हम देखेंगे, फिर दूसरे को तीसरे से देखेंगे कंपेयर कि हो क्या रहा है। तो मान लीजिए हम पहले क्या लेते हैं, इसको लेते हैं, ये जो ब्लैक वाला भाग है और पूरे खाने को देखिए, ब्लैक वाला भाग यहीं पे है, कोने में ही है, और इसको क्या हो रहा है, 45 डिग्री यहाँ पे आ रहा है, मतलब 45 डिग्री ये टर्न हो रहा है, पूरे को टर्न कर रहे हैं हम 45 डिग्री। यहाँ देखिए यहाँ पहुँच गया। फिर हम 45 डिग्री जब टर्न करेंगे तो ये कोना यहाँ आ जाएगा, नीचे आ गया। फिर यहाँ से 45 डिग्री टर्न करेंगे हम तो यहाँ आ जाएगा। इसका मतलब कि जब हम 45 डिग्री अब की टर्न करेंगे तो कोने पे आ जाएगा हमारा, यहाँ जैसे था इस कोने पे, तो अब हमारा इस कोने पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस कोने पे कौन कौन सा ऑप्शन है हमारा, ए है और सी है, तो हमारा ए और सी में से ही उत्तर होगा, डी और बी ये कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं हम क्या इस गोले को, तो यहाँ पे एक गोला है, ये गोला है, यहाँ से जब टर्न होता है 45 डिग्री तो यहाँ पहुँच रहा है और ये गोला यहाँ आ जा रहा है, ठीक है, यहाँ आ गया, तभी तो ये हो गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ से ये है, यहाँ भाई इसी के पास था, यहाँ पे था, अब यहाँ से ये गया तो यहाँ गया, मतलब आधा चला इधर फिर आधा चला इधर, फिर देखिए क्या आधा चला इधर फिर आधा चला इधर, मतलब बीच में आ गया। फिर देखिए आधा चला इधर आधा चला इधर, इधर आ गया। अब देखिए आधा चला इधर आधा चला इधर, मतलब यहाँ पे आएगा। तो यहाँ वाले में किस में है, यहाँ पे देखिए ये है आपका, यहाँ गोला आ गया, ठीक है। तो ऑप्शन सी जो होगा वो सही उत्तर होगा हमारा। और ये वाला देख लेते हैं, यहाँ पे है, फिर अगले में देखिए ये यहाँ चला यहाँ गया, यहाँ आ गया, ठीक है। फिर यहाँ से यहाँ चला यहाँ आएगा, ठीक है, आ गया। फिर यहाँ से यहाँ चला यहाँ आ गया, यहाँ देखिए आ गया। फिर यहाँ से चला यहाँ, यहाँ बीच में आएगा, तो यहाँ पे देखिए कहाँ पे सी वाले में देखिए यहाँ पे आ गया। तो यही उत्तर हो जाएगा हमारा, ऑप्शन सी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर दीजिए, ठीक है। वीडियो पॉज कर लीजिए, उसके बाद आराम से इसका उत्तर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पे देखिए पहले क्या है, क्रॉस है, फिर प्लस में आ गया, ठीक है, ये फिर क्रॉस आ गया, फिर प्लस आ गया। तो अगले में क्या होगा, क्रॉस वाला बनेगा, तो क्रॉस वाला ही बनेगा हमारा, चाहिए होगा ये होगा, मतलब कौन सा होगा, क्रॉस टाइप का ही होगा। अब आगे देखिए क्या हो रहा है, ये जो है आपका, ठीक है, ये वाला देखिए 45 डिग्री घूम रहा है इधर, और ये वाला 45 डिग्री घूम के ये आ गया, मतलब 45 डिग्री घुमाया जा रहा है। फिर क्या है, फिर 45 डिग्री घुमा दिया गया तो ये क्रॉस वाला देखिए गुणे में बन गया। फिर यहाँ पे देखिए 45 डिग्री किया गया तो यहाँ आ गया। अब 45 डिग्री कहेंगे तो ये कोने वाला आएगा, ठीक है। इसमें देखिए दोनों कोनों पे है ये और ये, तो मतलब क्रॉस वाला बनेगा तो क्रॉस वाले में इसमें दोनों कोनों पे होना चाहिए था, इसमें एक कोने पे है, इसमें नहीं है। तो ये ऑप्शन जो होगा हमारा कौन सा होगा, ऑप्शन ए जो होगा वो सही उत्तर होगा। यहाँ पे देखने से आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सा उत्तर होगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर आप दीजिए, ठीक है। चार तीन आकृति दी है, क्वेश्चन मार्क दिया है, इसके स्थान पे कौन सी आकृति होगी, चार ऑप्शन हमें दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये ऊपर तीर दिया गया पहले चार बॉक्स में, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए इधर एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है तीर, फिर एंटी क्लॉकवाइज पैंतालीस नब्बे नाइन्टी डिग्री घूम गया, यहाँ पे आ गया देखिए। फिर नाइन्टी डिग्री जाएगा तो हमारा इधर जाएगा और बॉक्स हमारा क्या रहेगा, चौकोर में ही रहेगा। तो ऑप्शन जो देखने में आपको आ रहा है ये देखिए ए सी और डी तो बिल्कुल गलत हो जाएंगे, ठीक है। सी और डी तो हमारा बिल्कुल गलत हो जाएगा, ए और बी में से ही होगा, तो ए में तो होगा नहीं क्योंकि इधर तीर है, बी में होगा क्योंकि इधर तीर है, ठीक है। तो हमारा जो बी होगा वही उत्तर हो जाएगा। सही उत्तर कौन सा होगा हमारा, ऑप्शन बी जो होगा वो सही उत्तर हो जाएगा। समझ में आ गया होगा आपको। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो को पॉज कर लीजिए, उसके बाद दीजिए उत्तर, ठीक है। फिर मैं बताता हूँ, पहले आप अपने आप करिए, उसका उत्तर दीजिए कमेंट बॉक्स में, तब आपको पढ़ने में समझ में आएगा, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या हो रहा है, क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगी, पहली आकृति, दूसरी, तीसरी, चौथी दी है, पांचवी में हमको बताना है कि ये होगा, ये होगा, ये होगा, ये होगा, कौन सी आकृति होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहले में क्या है, पहले में हमारा ये वाला डंडा गायब हो रहा है, ठीक है। फिर दूसरे में क्या है, नीचे वाला और ऊपर वाला दोनों गायब हो गया। उसके बाद कौन सा गायब हो रहा है, देखिए ये वाला गायब हो गया हमारा और ये वाला गायब था, ये दोनों गायब थे। अब हमारा ये वाला गायब हुआ है, ठीक है, ये वाला डंडा गायब हुआ है, ये वाला गायब हुआ है। तो अब हमारा कौन सा गायब होगा, ये वाला, ठीक है।
इसमें हम बना देते हैं आपको, ठीक है। देखिए मान लीजिए आप के पास ये आकृति है, ठीक है, ये आकृति है, तो इस आकृति में कौन सा डंडा गायब होना है। अब एक गायब होगा तो पहली वाली देखिए इसमें क्या है, ये वाली आकृति में ये वाला डंडा, मतलब दोनों दो त्रिभुज हमारे पास दिए हैं और दोनों त्रिभुज का हमें एक एक डंडा गायब हो रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए हम इसमें अलग अलग बना लेते हैं, ठीक है, ये त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, ठीक है। तो इसमें से हम पहले इस वाले त्रिभुज का डंडा गायब कर दे रहे हैं, ठीक है। फिर दूसरे वाले में क्या है, नीचे वाला, ऊपर वाला गायब हुआ देखिए पहले में, फिर दूसरे में क्या है, ऊपर वाला तो गायब हो गया, ठीक है, दूसरा भी गायब हो गया, ठीक है। फिर तीसरे वाले में देखिए कौन सा गायब हुआ है भाई, ये वाला डंडा गायब हुआ, ये वाला गायब हुआ, इसका मतलब ये वाला गायब हुआ है और ये वाला गायब था पहले से, ठीक है। तो ये वाला हमारा गायब हुआ है, देखिए ये वाला गायब है। तो जब हमारा ये वाला गायब है तो हमारा ये वाला ही गायब होगा, ठीक है, अगले में ये वाला गायब हो जाएगा। तो मतलब हमारे पास क्या बचेगा, केवल दो सीधी रेखाएं बचेंगी, ठीक है, ये वाला, क्योंकि ये तो रहेगा ही, अगली वाली इसमें से गायब होना है, ये गायब होगा नहीं, ये गायब होगा तो इस टाइप का चित्र बनेगा, तो इस टाइप का तो कोई ऑप्शन भी नहीं है, ठीक है। तो ये वाला गायब होगा नहीं, ये वाला गायब होगा, इसलिए ये डबल रेखाएं देखिए यहाँ पे मिल जाएंगी हमको। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन डी होगा सही उत्तर, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर दीजिए, ठीक है, कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दीजिए। देखिए तीन आकृति दी गई, एक दो तीन, उसके बाद खाली स्थान दिया गया क्वेश्चन मार्क, इसमें कौन सा, ठीक है, आएगा वो बताना है हमको। तो यहाँ पे देखिए वर्ग है, ठीक है, वर्ग रहेगा सब में। अब यहाँ पे देखेंगे ये गोला जो है वो कितना रोटेशन कर रहा है, तो यहाँ पे आ जा रहा है इस कोने पे, ठीक है, आ गया। फिर देखिए अगले में इस कोने पे आ गया, फिर अगले में कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। तो ऊपर देखिए किस में किस में है, इस कोने पे देखिए इसमें है और इसमें है, इसका मतलब हमारा जो होगा वो ऑप्शन बी जो होगा कैंसिल हो जाएगा और ऑप्शन डी जो होगा वो भी क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं। अब हमको क्या चेक करना है, क्रॉस चेक करना है। क्रॉस वाला देखिए पहले में आकृति में कहाँ आया, यहाँ पे आया, मतलब यहाँ पे चला। फिर दूसरे में देखिए यहाँ पे आ गया, फिर तो तीसरे में कहाँ आएगा, यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसमें है और इसमें यहाँ पे है, तो ये होगा नहीं। हमारा जो उत्तर होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखने में आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या हो रहा है इसमें, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए सारी आकृतियों को देखें, उसके बाद क्वेश्चन मार्क के स्थान पे आपको ए बी सी डी में से कोई भी लाना है। तो यहाँ पे देखिए सारी आकृति का ये वाला भाग सेम है, बस इसमें ही दिक्कत है, ठीक है। तो ये क्या होगा, देखिए इसमें क्या हो रहा है, पहले बार आधा गायब हो रहा है, देखिए हाफ यहाँ पे मिला देते हैं तो ये पूरा हमारा हो जाएगा। तो इसमें पहले चरण में आधा गायब हो रहा है, फिर दूसरे चरण में पीछे से पूरा गायब हो रहा है, मतलब पूरा गायब हो रहा है, देखिए। फिर तीसरे में क्या हो रहा है, आधा गायब हो रहा है, मतलब एक में आधा फिर पूरा फिर आधा तो पूरा गायब होगा, मतलब ये पूरा गायब हो जाएगा, मतलब कुछ नहीं बचेगा अंदर। तो ये जब कुछ नहीं बचेगा तो ऑप्शन सी जो होगा वो हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अब इस प्रश्न को देखिए और इसका उत्तर आप बताइए क्या होगा, ठीक है। यहाँ पे देखने में आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या हो रहा है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दीजिए। चलिए हम बताते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या हो रहा है, बाहर वाली आकृति और अंदर वाली आकृति में क्या अंतर आ रहा है। देखिए पहली बाहर क्या है, इसमें त्रिभुज है, इसमें देखिए अंदर क्या है, चतुर्भुज है। तो यहाँ पे देखिए बाहर क्या हो गया, चतुर्भुज हो गया वर्ग, और अंदर क्या हो गया, चतुर्भुज था तो पंचभुज हो गया, मतलब एक भुजा बढ़ रही और एक गोला भी बढ़ रहा है। इसका मतलब अगले में क्या होगा, बाहर क्या होगा, पंचभुज होगा। पंचभुज मतलब पांच भुजा। तो देखिए इसमें के एक दो तीन चार पाँच है, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच इसमें भी, एक दो तीन चार पाँच इसमें भी है, दो तीन चार इसमें अंदर नहीं है, तो ये तो बिल्कुल ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अंदर वाली भुजा, ठीक है, अंदर वाली क्या है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच भुज है तो ये छठभुज हो जाएगा। षटभुज किसमें है, देखिए एक दो तीन चार पाँच, इसमें भी पाँच है तो ये होगा नहीं। अंदर देखेंगे छः भुजाएँ होंगी, एक दो तीन चार पाँच छः ये है। इसमें देखते हैं एक दो तीन चार पाँच छः इसमें भी है, लेकिन इसमें जो गोले हैं इसमें दो है, इसमें तीन है, तो अगले में चार होंगे। इसमें तीन गोले हैं तो ये होगा नहीं, ये कट जाएगा और हमारा उत्तर जो होगा वो ऑप्शन बी होगा सही उत्तर, ठीक है। ऑप्शन बी जो होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है। समझ में आ गया होगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। तो ये देखिए आज का आखिरी क्वेश्चन है, इसको बताइए, ठीक है, और इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए क्या होगा।
तो इसमें देखने में आपको समझ में आ रहा होगा क्या हो रहा है, इसमें रोटेशन हो रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ से ये आपका एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, ये एंटी क्लॉकवाइज यहाँ घूम गया। फिर देखिए यहाँ पे ये घूमेगा तो एंटी क्लॉकवाइज यहाँ आ जाएगा, फिर इधर घूमेगा तो ये वाला हिस्सा जो होगा ये इस साइड आ जाएगा। तो हमारा देखिए इस साइड ये भी है, ये भी है, ये नहीं है, तो ये दोनों हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन कैंसिल हो जाएंगे, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। अब इसमें से ए और बी में से कौन सा होगा ये बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये डब्लू जो है ऊपर की ओर है, ये इधर देखिए इधर घूमा हुआ है, ये देखिए नीचे घूमा है, तो इधर जो होगा ये ऐसे होगा, ठीक है। मतलब ए वाला ऑप्शन जो होगा वही आंसर हमारा सही उत्तर होगा, ठीक है। तो यहाँ उत्तर जो होगा हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। Thank you friends for watching my video. जय हिंद, जय भारत।